हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आपका स्वागत है और आज मैं आपके साथ में बहुत ही यूजफुल टिप्स लेके आई हूँ। सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ कि हरी मिर्च को हमें लंबे समय तक कैसे स्टोर करना है, जिससे कि हमारी मिर्च हमेशा ग्रीन रहे, ख़राब ना हो। उसके लिए हमें क्या करना है कि हरी मिर्च को जब भी आप रखें ना, इसका डंठल और जब आप रखें पहले चेक कर लें एक भी मिर्च में कोई भी ख़राब ना हो, तभी आप स्टोर करें। और ये मिर्च आप देख रहे हो ना, ये मैंने कम से
पंद्रह से बीस दिन हो चुके हैं। आप यकीन नहीं करोगे फ्रेंड्स, पंद्रह से बीस दिन के बाद भी आप देख सकते हो मिर्च हमारी जैसे मैंने रखी थी उसी मतलब बिल्कुल भी इसमें ख़राब नहीं हुआ है, जैसा था वैसा ही है। और बस रखने से पहले वही रहता है कि इनका डंठल अच्छे से हटा दें और अच्छे से वॉश करें। जब आप लेकर आएँ ख़रीद के शॉप से तो उसके बाद ही आप इन्हें अच्छे से पोंछ कर धोकर रखें तो कभी ख़राब नहीं होगी। अगर आप ऐसे ही ला करके डंठल निकाल के रख दोगे बिना धुले बिना पोंछे तो आपकी मिर्च ख़राब हो सकती हैं, वरना मतलब कभी भी नहीं होंगी अगर आप अच्छे से रखोगे तो। आप चाहो तो इसमें टिश्यू पेपर भी रख सकते हो। मैंने टिश्यू पेपर नहीं रखा है, मैं ऐसे ही रखा है, फिर भी आप देख सकते हो कितना अच्छे से मिर्च हमारी ग्रीन और जैसे मैंने मतलब रखी थी वैसी ही निकली हैं। नेक्स्ट मेरा ये है कि जो हम मतलब मैं इसका बताऊंगी कि मैं इसको क्यों लेकर आई हूँ, नीम के पत्ते को मैं पूरा ही लेकर आ गई थी। तो इसमें से हमें पहले क्या करना है कि इसका ना डंठल से हमें इसको अलग कर लेंगे इनके पत्तों को। बहुत ही यूजफुल टिप्स रहती है इसका, नीम के पत्ते का बहुत यूज में आते हैं ये। तो मैं बताऊंगी कि मैंने इनको क्यों लेकर आई, क्यों क्या करना है। हमें क्या करना है कि मतलब इसको ना हमें रखना है, ये जो हम जहाँ पे हम बर्तन रखते हैं ना उस ड्रॉल में रखेंगे, जैसे कि बारिश के टाइम में कभी भी आपके घर में कीड़े मतलब जो भी रहता है कॉकरोच वगैरह कभी भी नहीं आएगा अगर आप इस तरीके से नीम के पत्तों को ड्रॉल में रख दोगे तो। और जहाँ भी आपको लगे कि वहाँ कीड़े वगैरह आते हैं तो आप वहाँ भी इस नीम के पत्ते को रख सकते हो। इससे ना क्या होगा, कभी भी कभी एक भी कीड़ा वीड़ा कुछ भी नहीं आएगा अगर आप इस तरीके से रखोगे नीम के पत्तों को तो। तो ये फ्रेंड्स बहुत ही यूजफुल टिप्स रहती है कॉकरोच को भगाने के लिए। और ये रहता है कि मैं नीम के पत्ते को और हमें किस यूज में लेना है कि ये मैंने एक बाउल में देखो ये ना डब्बा है एक, इसमें मैंने चावल लिया है। अगर आप ज़्यादा चावल हैं आपके घर में अगर तब आप स्टोर करोगे तो ये सबसे बेस्ट रहता है। अगर थोड़े दो तीन किलो या एक किलो चावल है तो उसमें तो आप वो तो खा ही लेते हो, वो तो यूज में जल्दी आ जाते हैं। मैं उसके लिए बता रही हूँ जैसे कि ज़्यादा लंबे समय तक हमें चावल को स्टोर करना है तो क्या करना है, पहले हम चावल डिब्बे में डाल करके ऊपर रख देंगे नीम के पत्ते को, उसके ऊपर से फिर चावल रखेंगे। मतलब हमें इन्हें पत्तों को ना बीच में रखना है इस तरीके से, उसके ऊपर चावल रख देंगे। आप इस तरीके से अगर रखोगे तो कभी भी आपके चावल ख़राब नहीं हो सकते हैं, सालों साल तक चलेंगे ये।
तो ये वाला मेरा जो मतलब टिप्स है, ये है बिस्किट से लेकर। क्या होता है ना, बिस्किट का पैकेट जब भी खुल जाता है, अगर हम उसे बाहर छोड़ देते हैं या फिर वो जब बहुत जल्दी सील से जाते हैं, देखा होगा सॉफ्ट जैसे हो जाते हैं। तो सॉफ्ट ना हो उसके लिए हमें क्या करना है कि ये जो बिस्किट है ना, मैंने एक कटोरी में रख रखा है, ये पैकेट खुल गया था। इनको हमें क्या करना है, आप चाहो तो सेम इसी तरीके से उठा करके इसी कटोरी को फ्रिज में रख दो या फिर एक डिब्बे में भर के आप फ्रिज में रखना है इन्हें। अगर आप इस तरीके से आप फ्रिज में रखोगे ना खुले हुए बिस्किट का पैकेट को, तो आपके बिस्कुट बिल्कुल भी सॉफ्ट जैसा नहीं होगा, एकदम क्रंची रहेगा। जिस तरीके से हम पैकेट से जब पैकिंग खोलते हैं, जब निकालते हैं, सेम ऐसा ही रहेगा। आप एक बार इस टिप को फॉलो ज़रूर करें, आपके बिस्किट बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे, क्योंकि फिर अच्छे नहीं लगते हैं तब बाहर जब इसे बिस्कुट छूट जाता है, पैकेट खुल जाता है। अगर आप उसे डिब्बे में बाहर रखते हो तो भी उसमें थोड़ा सा सीलन जैसा होता है। तो आप इस तरीके से करोगे ना तो आपके बिस्किट बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे। आप इसे फॉलो ज़रूर करें इस टिप्स को। मैं तो ऐसा ही करती हूँ, बच्चे क्या रहते हैं, आधा बिस्किट खाते हैं, आधे ऐसे ही छोड़ देते हैं कटोरी में रख के, सीधा ऐसे ही रख सकते हो बिना ढके कटोरी में डायरेक्ट। और अब अगर ज़्यादा बिस्किट हैं तो आप उसे मतलब एक डिब्बे में कोई कंटेनर ले लें, उसमें ऐड करके और आप उनको ना डायरेक्ट फ्रिज में रख दें, तो आपके बिस्किट बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे। आप इस तरीके से एक बार करके देखना। और नेक्स्ट है मेरा कि ये जो हमारा जो कसूरी मेथी रहती है ना, तो बहुत सारी सारी मतलब कितना यूज़फुल रहती है ये। और इसका भी यही सेम यही रहता है कि अगर इसका पैकिंग एक बार खुल जाता है ना तो ये भी एकदम से सॉफ्ट जैसी हो जाती हैं, क्रंची नहीं रहती हैं। जैसे मतलब हम पैकिंग खोलते हैं तब वो रहती हैं, सेम ऐसे नहीं रहता है। तो हमें इसका क्या करना है, या तो आप इसको निकाल करके किसी डब्बे में रख दो बंद करके ढक्कन, और इसे ना हमें इसको भी हमें फ्रिज में रखना है स्टोर करके। आप अगर इसे फ्रिज में रखोगे तो आपकी जो कसूरी मेथी है एकदम क्रंची रहेगी। और नेक्स्ट मेरा ये है कि जब भी हम चावल बनाते हैं ना तो उसके लिए हमें क्या करना है, उसमें आप एक चम्मच ऐड कर दें नींबू का रस और थोड़ा सा ऐड कर दें देसी घी। और आप देखेंगे ना इस तरीके से अगर आप चावल बनाओगे, आपके चावल एकदम खिले खिले बनेंगे और टेस्ट भी चावल का बढ़ जाता है। आप अगर इस तरीके से बनाओगे तो। तो आप कोई से भी चावल हो, ज़रूरी नहीं है कि बासमती चावल हो, कोई सा भी चावल हो, आप सब में ये टिप्स फॉलो कर सकते हो। तो आप एक बार इस तरीके से चावल बनाएँ फ्रेंड्स, आप ना ज़रूर आपको पसंद आएगी ये टिप्स, एकदम खिले खिले चावल बनते हैं। और नेक्स्ट मेरा ये है कि जब भी हम आलू के पराठे बनाते हैं ना, उसका टेस्ट बढ़ाने के लिए अगर आप सब ये यूज करते हो तो अच्छी बात है, अगर नहीं करते हो तो मैं किस तरीके से बताती हूँ, मैं वो बताती हूँ आपको। तो लाल मिर्च पाउडर ये तो सब डालते ही हैं, धनिया पाउडर, और मैं जब इसमें क्या ऐड करती हूँ जिससे कि टेस्ट इसका बहुत ज़्यादा ही बढ़ जाता है आलू के पराठे का, मैं इसमें ऐड करती हूँ चाट मसाला एक चम्मच टेस्ट के हिसाब से जितना आपके आलू हैं, और साथ ही मैं इसमें ऐड करती हूँ आमचूर पाउडर। आप एक बार इस तरीके से अगर नहीं बनाते हो तो प्लीज़ बनाकर देखना, बहुत ज़्यादा ही टेस्टी पराठे बनते हैं।
और नेक्स्ट मेरा टिप्स है कि मतलब कभी क्या होता है कि हमारा गलती से सब्ज़ी में नमक तेज़ हो जाता है तो हम परेशान हो जाते हैं कि क्या करें, सब्ज़ी से नमक बहुत ज़्यादा हो गया है, जैसे ग्रेवी वाली सब्ज़ी रहती है। तो आपको क्या करना है कि एक आलू लेना है, ये कच्चा आलू है, बॉयल आलू नहीं है। इस आलू का हम पहले मतलब अच्छे से वॉश करके इसका ना छिलका हटा देंगे, इसे छील करके। तो सब्ज़ी में डालकर मैं नहीं दिखा रही हूँ क्योंकि मेरी सब्ज़ी में नमक तेज़ नहीं हुआ है, इसलिए मैं आपको बता रही हूँ। मैंने ये ट्राई किया था कि मतलब इस आलू का छिलका हटा करके आप इसको दो हिस्सों में कट करके और आप उस सब्ज़ी में ऐड कर दीजिए जिसमें आपका नमक तेज़ हो गया है। बनी हुई सब्ज़ी में बनाते समय, गैस पर जब आपकी सब्ज़ी रखी है बनाते समय आप इसे ऐड कर दीजिए आलू को छील के दो हिस्सों में कट करके। आप देखेंगे ना कि आपकी सब्ज़ी में जितना भी एक्स्ट्रा नमक हो गया था आपसे, सारा आलू जो है नमक सोख लेगा और आपकी सब्ज़ी से परफेक्ट नमक हो जाएगा जितना आप चाहते थे। तो आप एक बार इस टिप्स को ज़रूर फॉलो करें फ्रेंड्स। और जिस भी सब्ज़ी में आप ये आलू सब्ज़ी को बनने के बाद आलू को फेंकना, आलू को खा सकते हो और इस आलू का टेस्ट भी बहुत अच्छा हो जाता है उसमें सब्ज़ी में ऐड करने के बाद। या तो आप उस सब इसको मतलब उस आलू उसमें मिक्स कर दें या फिर आलू को निकाल के खा भी सकते हो। बहुत ज़्यादा ही टेस्टी आलू का टेस्ट भी बहुत अच्छा हो जाएगा। आप इस तरीके से यूज़ करोगे तो आलू भी हमारा वेस्ट नहीं जाएगा और सब्ज़ी में जो हमारा नमक एक्स्ट्रा हो गया था वो भी कम हो जाएगा। तो ये सारा मुझे ना ये वाली टिप्स मेरा मतलब बहुत ज़्यादा ही यूजफुल लगती है क्योंकि मेरा ना कढ़ी बनाई थी मैंने तो फिर उसमें मेरा थोड़ा सा नमक तेज़ हो गया था तो मैंने ये कढ़ी में ऐड किया था। तो मतलब तो इतना ज़्यादा टेस्टी कढ़ी और बन गई थी, आलू भी बहुत ज़्यादा ही टेस्टी हो गया था कढ़ी में ऐड करने के बाद में और नमक जो एक्स्ट्रा था ना सारा ही कम हो गया था, जितना मैं चाहती थी उतना ही नमक परफेक्ट हो गया था। तो आप इसको मतलब मेरे तक जैसे मैंने बताया है आप इसे यूज कर सकते हैं, बहुत अच्छी ही टिप्स रहती है ये, नमक ज़्यादा हो जाता है सब्ज़ी में।